Hey guys, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग और इन डेप्थ रिव्यू देने वाला हूँ maxima max pro vibe smart watch का, जो जस्ट अभी अभी लॉन्च हुई है। और अगर बात की जाए बॉक्स की तो यहाँ पे आपको कुछ हाईलाइटेड फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। उसी के साथ यहाँ पे कुछ डिटेल्स देखने को मिल जाएगी और एक बार इसको ओपन करके चेक करते हैं कि क्या कंटेंट्स देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगी ये स्मार्ट वॉच, तो इसे एक बार निकाल लेते हैं। तो इस स्मार्ट वॉच को बाद में चेक करेंगे, उससे पहले एक बार कुछ कंटेंट्स चेक कर लेते हैं। तो बॉक्स कंटेंट्स की बात की जाए तो यहाँ पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगा मैग्नेटिक टू पिन चार्जर। तो मैग्नेटिक टू पिन चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और केबल की लेंथ भी अच्छी खासी है। उसी के साथ यहाँ पे कुछ डॉक्यूमेंटेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे, जिसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगी यूजर मैनुअल, जिसको पढ़ के समझ सकते हो। उसी के साथ यहाँ पे मिल जाएगा वारंटी कार्ड। उसी के साथ यहाँ पे एक और कार्ड देखने को मिल जाएगा जो कि बताता है कि ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। तो सबसे पहले अगर बात करें बिल्ड क्वालिटी और फर्स्ट इंप्रेशन की, तो इस वॉच के अंदर हाई क्वालिटी पॉलीकार्बोनेट बिल्ड देखने को मिल जाएगी। उसी के साथ में पीछे की साइड में कुछ सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे चार्जिंग के लिए स्पेस दी गई है। उसी के साथ यहाँ पे इस टाइप से एक बटन को प्लेस किया गया है। और ओवरऑल अगर बात की जाए बिल्ड की तो प्रीमियम फील होती है। उसी के साथ स्ट्रैप्स की क्वालिटी को भी अच्छा रखा गया है, तो ओवरऑल बहुत सही बिल्ड है। प्लस इसके अंदर वेट बहुत ज़्यादा कम है, तो इसको आप घंटों तक आराम से पहन सकते हो और बिल्कुल भी बल्कि फील नहीं होगी। वॉच को मैंने बूट कर दिया है और यहाँ पे कुछ इस टाइप से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। बाकी अगर डिस्प्ले की बात की जाए तो इस वॉच के अंदर 1.69 इंचेस का 240 बाई 280 पिक्सल्स रिजोल्यूशंस के साथ डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत सही रखी गई है। उसी के साथ यहाँ पे आपको 550 निट्स की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत सही है। यानी कि डायरेक्ट सनलाइट में यूज करोगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। उसी के साथ इस वॉच के अंदर बेजल्स की बात की जाए तो नीचे की साइड में हल्का सा मोटा बेजल है। बाकी यहाँ पे इस प्राइस सेगमेंट के अंदर इस टाइप के बेजल्स मिलना नॉर्मल है। इस स्मार्ट वॉच को फोन से कनेक्ट करने के लिए आपको अपने फोन के अंदर एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा, जिसका नाम है मैक्सिमा स्मार्ट फिट, जो कि गूगल प्ले स्टोर पे आराम से अवेलेबल हो जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके कुछ परमिशंस वगैरह दे देना। उसके बाद यहाँ पे ऐड डिवाइस पे क्लिक करके यहाँ पे लिखा आ जाएगा MAXIMA MAX PRO VIBE, तो यहाँ पे टॉप पे आ चुका है। तो इसके ऊपर क्लिक करके विद इन सेकेंड्स ये वॉच कनेक्ट हो जाएगी और यहाँ पे आप देख सकते हो कनेक्ट हो चुकी है। तो यहाँ पे इस टाइप से इस वॉच को एप्लीकेशन से कनेक्ट कर सकते हो। बाकी एप्लीकेशन के अंदर 100 प्लस वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे। बिल्ट इन 5 वॉच फेसेस का सपोर्ट है। बाकी यहाँ पे वॉच फेस 3 के ऊपर क्लिक करके एडिट पे क्लिक करके कस्टम वॉच फेसेस भी लगा सकते हो। बाकी यहाँ पे मोर वॉच फेस पे क्लिक करोगे तो 100 प्लस वॉच फेसेस का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। बाकी ये वाला मैंने कस्टम वॉच फेस लगाया है और अगर बात की जाए कस्टम वॉच फेस की क्वालिटी की तो वो बहुत सही आती है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसी के साथ यहाँ पे ये वाले वॉच फेस भी लगा सकते हो। ये smart watch 3 ATM water resistant भी होने वाली है, यानी कि इसको पहन के स्विमिंग भी कर सकते हो। तो यहाँ पे रेटिंग्स बहुत सही देखने को मिल जाती है। उसी के साथ इसके अंदर 10 डेज का बैटरी बैकअप कंपनी क्लेम करती है। बाकी मैंने इसको पर्सनली यूज़ किया था और 7 टू 8 डेज तक का बैटरी बैकअप आराम से देखने को मिल जाता है, जो कि डिसेंट है। यूआई की बात की जाए तो इस वॉच के अंदर बिल्कुल सिंपल सा यूज़र फ्रेंडली इंटरफेस देखने को मिल जाता है। नीचे की तरफ स्वाइप करके यहाँ पे बेसिक से ऑप्शंस देखने को मिल जाता है। उसी के साथ राइट की तरफ स्वाइप करके एप्लीकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो ये वाली जो मैंने बताई ये वाली लिस्ट स्टाइल है। उसी के साथ इस वॉच के अंदर एक मेन्यू स्टाइल और देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे ग्रिड स्टाइल करके आती है और इसके अंदर इस टाइप से एप्लीकेशंस वगैरह शो होता है। बाकी सबसे अच्छी बात यह है कि लैग्स वगैरह बिल्कुल देखने को नहीं मिलते, तो स्मूथ सा एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है ओवरऑल इस वॉच के अंदर। बाकी एप्लीकेशंस वगैरह ढूंढना ज़्यादा इस ईजी मेरे को तो लिस्ट स्टाइल में ही लगता है। ऊपर की तरफ स्वाइप करके नोटिफिकेशंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे। राइट की तरफ स्वाइप करके कुछ कंपोनेंट्स देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे प्रॉपर ग्राफ्स के अंदर डेटा शो हो जाएगा। तो यहाँ पे ये सारे कंपोनेंट्स का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो। तो चलिए अब एक एक करके कुछ एप्लीकेशंस चेक कर लेते हैं। सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्टिविटी का और इसके अंदर सारा डेटा अच्छे से शो हो जाएगा जिसको चेक कर सकते हो। उसके बाद स्लीप मॉनिटर देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे भी प्रॉपर डेटा शो हो जाता है और इसके अंदर भी 85 टू 90% एक्यूरेसी आ जाती है। उसके बाद ऑप्शन देखने को मिल जाएगा हार्ट रेट सेंसर का और यहाँ पे आपको वर्किंग हार्ट रेट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे वॉच को नहीं पहना था तो यहाँ पे लिखा आ चुका है वार्निंग कि आपने अच्छे से नहीं पहना है। बाकी इसकी रीडिंग को मैंने ऑक्सीमीटर से 2-3 बार कंपेयर करके देखा है और रीडिंग्स मैच करती है, तो ये स्मार्ट वॉच हार्ट रेट का एक्यूरेट डेटा प्रोवाइड कर देती है। उसी के साथ इस वॉच के अंदर 100 प्लस स्पोर्ट्स मोड देखने को मिल जाएंगे जिनको आराम से एक्सेस कर सकते हो। और अगर बात की जाए एक्यूरेसी की तो सभी की एक्यूरेसी बहुत अच्छी है और 95 टू 100% तक की भी एक्यूरेसी देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पे पेडोमीटर बहुत अच्छे से वर्क करता है इस स्मार्ट वॉच का। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा SpO2 का और SpO2 के लिए dedicated red light sensor available नहीं है, तो इसके लिए मैं श्योर नहीं हूँ, तो इसके लिए मैं ज़्यादा कुछ कह नहीं सकता।
उसी के साथ यहाँ पे वेदर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और सेवन डेज़ का वेदर शो हो जाएगा इस स्मार्ट वॉच के अंदर और एनिमेशंस वगैरह बहुत सही है। उसी के साथ यहाँ पे रिमोट कैप्चर का फीचर देखने को मिल जाएगा तो इसको भी एक बार यूज़ करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे स्मार्ट वॉच पे क्लिक करके फ़ोन के अंदर टाइमर ऑन हो जाएगा और इस तरीके से इमेजेस ले सकते हो इस स्मार्ट वॉच से। उसके बाद यहाँ पे म्यूज़िक प्लेयर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और इससे फ़ोन के म्यूज़िक को कंट्रोल कर सकते हो। पर एक चीज़ बताना चाहूँगा कि इस स्मार्ट वॉच के अंदर इनबिल्ट स्पीकर नहीं है तो फिर यहाँ पे वॉच के अंदर सॉन्ग नहीं सुन सकते, पर फ़ोन के सॉन्ग को प्ले या पॉज या फिर कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे ब्रीथ का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और ये स्मार्ट वॉच आपको कंटिन्यूसली इनहेल और एक्सहेल के लिए गाइड करेगी। उसी के साथ यहाँ पे बेसिक से ऑप्शन देखने को मिल जाएँगे, जैसे कि स्टॉप वॉच, अलार्म, टाइमर, तो ये सारे ऑप्शंस को भी अपने हिसाब से एक्सेस कर सकते हो और तीन अलार्म एक टाइम पे सेट कर सकते हो, तो यहाँ पे ये भी ऑप्शंस अवेलेबल है। उसी के साथ फ्लैश लाइट का भी ऑप्शन अवेलेबल है, तो बहुत अंधेरा हो तो एज अ फ्लैश लाइट भी यूज़ कर सकते हो। और लास्ट में है सेटिंग्स। सेटिंग्स के अंदर मेन्यू स्टाइल बता चुका हूँ, इंटेंसिटी अपने हिसाब से सेट कर सकते हो वाइब्रेशन की। उसी के साथ यहाँ पे ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, वाइब्रेशन देखने को मिल जाएगा, पावर सेविंग मोड देखने को मिल जाएगा और कैलकुलेटर भी अवेलेबल है, जो कि बहुत अच्छी बात है। मेरे को ऐसा लगता है कि सारे स्मार्ट वॉचेस को कैलकुलेटर देना ही चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा यूजफुल फीचर होता है, तो कैलकुलेटर भी अवेलेबल है। उसी के साथ यहाँ पे लास्ट में बेसिक से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो अब लास्ट में अगर बात करें कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन देने से पहले इस वॉच का प्राइस बताना चाहता हूँ, जो कि होने वाला है सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज़। तो टू थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से ये वॉच टोटली वर्थ इट है और इसको आप कंसिडर कर सकते हो अगर आपको फिटनेस फीचर्स वगैरह एक्यूरेट चाहिए या फिर एक अच्छी सी लुकिंग स्मार्ट वॉच चाहिए जो कि लाइट वेट हो। बाकी वॉच फेसेस वगैरह बहुत शानदार देखने को मिल ही जाते हैं, बेसिक से फीचर्स सारे ही है, प्लस डिस्प्ले अच्छा है, प्लस मेन हाईलाइट होने वाला है थ्री ATM water resistant. तो ओवरऑल बहुत शानदार वॉच है। अगर आपको परचेज करनी हो तो बाइंग लिंक देखने को मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, तो डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक करना। बाकी कमेंट करके बताना ये वॉच कैसी लगी। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।